हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आपका cricket filter पर। आज हम बात करेंगे pakistan के कप्तान द्वारा दिए गए बयान के बारे में। World cup 2019 में भारत से मुकाबले को लेकर pakistan के कप्तान सरफराज अहमद ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि भारत से मैच के दौरान pakistan का पलड़ा भारी होगा, क्योंकि एक बड़े टूर्नामेंट में पाक ने भारत को हराया है और सरफराज का इशारा चैंपियंस ट्रॉफी के फाइनल में मिली जीत की ओर था। उन्होंने साथ ही कहा कि उनकी टीम world cup में भारत का सामना वैसी ही करेगी जैसे वो बाकी टीमों का करेगी। आपको बता दूं कि pakistan और भारत का मुकाबला 16 जून को होना है और इस टूर्नामेंट में pakistan का भारत के खिलाफ काफ़ी खराब रिकॉर्ड रहा है। दोनों ही टीमों के बीच 6 मुकाबले हुए और सारे के सारे मुकाबले pakistan हारा है। इंग्लैंड के लिए रवाना होने से पहले सरफराज ने पत्रकारों से कहा कि एक कप्तान के रूप में मेरे लिए सभी मैच अहम हैं। हमें सभी टीमों के खिलाफ मैच जीतने होंगे। सभी चाहते हैं कि हम भारत के खिलाफ जीते। हम जैसे अफगानिस्तान से खेलेंगे वैसे ही भारत का भी सामना करेंगे। हमारा ध्यान सभी टीमों पर होगा। भारत के खिलाफ world cup रिकॉर्ड के सवाल पर सरफराज ने कहा, सच है कि हम भारत से सारे मैच हारे हैं, लेकिन याद करिए हमने उन्हें हाल ही में एक बड़े टूर्नामेंट में बड़े अंतर से हराया था, इसलिए हमारा पलड़ा भारी है। pakistan के कप्तान का चैंपियंस ट्रॉफी के फाइनल के ओर इशारा था। इसमें pakistan ने भारत को 180 रनों से हराया था। हालांकि इसके बाद उसे पिछले साल हुए एशिया कप में भारत ने 2 बार शिकस्त दी थी। pakistan की टीम world cup से पहले इंग्लैंड के खिलाफ वनडे और T20 series खेलेगी। अब तो समय ही बताएगा कि pakistan की टीम world cup में क्या करती है। आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और cricket filter को सब्सक्राइब करें। Thank you.